पहला प्यार, हर किसी को कभी ना कभी प्यार होता ही है, और कहते हैं पहला, प्यार भुलाए नहीं भूलता कोई, पहला प्यार वो होता है जो सबकी जिन्दगी में एक नया हिसास लाता है, पहला प्यार जिन्दगी की सबसे खुद सूरत पलो में से एक होता है, लेकिन बहु उनों एक दूसरे को पसंद करते थे लेकिन कभी किसी की हिम्मत नहीं हुई एक दूसरे को ये बोलने की, उन दोनों की आँखों में एक दूसरे के लिए प्यार साफ दिखता था। दोनों रोज स्कूल की असेंबली के समय एक दूसरे को देखते थे और दोनों के चहरे पर मुस्कान होती थी जब गार्मी की छुट्टिया चल रही थी और अमित को प्रीती की बहुत याद आ रही थी क्योंकि अभी स्कूल भी बन था और वो एक दूसरे को देख भी नहीं पाते थे और नहीं उनका घर कही एक दूसरे के आजू-बाजू में था बहुत सोचते सोचते एक बिन अमित क्रीती को फेस्बुक पर दूमने लागा शायद उसका अकाउंट हो स्कूल में उन दोनों ने कभी एक दूसरे से बात नहीं किया था और नहीं कभी सोशल मीडिया पर एक दूसरे को फॉलो करते थे अब जोकी स्कूल बनते अमित कुद को रोप नहीं पाया फेस्बुक पर तो बहुत सी प्रीती नाम की लड़किया मिली लेकिन जिस प्रीती को वो ढूल रहा था वो नहीं मिली अमिट बहुत उदास हो गया वो बहुत बेचेंट हो रहा था प्रीती को देखने के लिए लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था उधर प्रीती भी अमित को देखने के लिए स्कूल खुलने का इंतजार कर रही थी, प्रीती नौगी कक्षा में थी तो उसके घर वालो ना उसे फोन नहीं दिया था तो वो किसी भी सोशल मीडिया पर नहीं थी, स्कूल खुलने के लिए अभी 15 दिन बाकी था, वो दोनों एक करकी स्कूला रहे थे लेकिन प्रीती अभी तक उसे नहीं देखी, गेग पर खड़े चौकीदार ने कहा कि अंदर जाओ अब गेग बंध होने वाला है, आखिर अमित क्या करता वो अंदर चला गया और अपने क्लास में बैग रख कर प्रार्थना के लिए असेंबली में ग कि प्रीती अपने क्लास के लाइन में सबसे पीछे खड़ी थी तो वो समझ गया कि प्रीती लेट आए होगी, अमित उसे देख कर बहुत खुश हो गया, अमित उससे बात करना चाहता था, एक बार ऐसा हुआ कि अमित और प्रीती की नजर मिली दोनों के चेहरे पर क Sakmaker के बाद फुशने के लिए बोल सके, तब ये थोड़ी ही देर में प्रीती को क्लास से बाहर आते हुए देखा, वो अकेली थी, मौका देखते ही अमित ने प्रीती से कह दिया कि स्कूल के बाद फूडी देर के लिए स्कूल के बाहर जो बस टॉप है वहार उपना प्री प्रीती उसे देखकर बोई ठीक है, और चली गई. दोनों अपने क्लास में चले गए, बस जलवी से स्कूल का समयख खतम हुने का दोनों इंतजार कर रहे थे. प्रीती के मन में बहुत से प्रशन चल रहे थे, अमित क्या बोलेगा. मैं उससे क्या बात करूंगी. स्कूल का समय खतम हुआ सभी बच्चे अपने घर जाने के लिए निकल गए प्रीती और अमित भी स्कूल से निकले और बस टॉप पर गए प्रीती जब वहाँ पहुची तो अमित पहेले से ही वहाँ खाड़ा था प्रीती उसके पास गई और उसके बाजू में जाकर खड़ी हो गई अमित का दिल बहुत जोर से धड़कने लगा था फिर अमित ने हिम्मत जूटा कर पूछा तुम फेस्बुक पर हो वो बोली नहीं मेरे पास फोन नहीं है अमित ने पूछा क्यों तो प्रीती बोली अभी मैं नौवी क्लास में भूँ और मेरे घर पर अभी फोन चलाना माना है अमित बोला ठीक है फिर दोनों के बिच थोड़ी शांती थी फिर अमित ने पूछा आज तुम लेट क्यों आई स्कून प्रीती बोली मेरी बस छूट गए थी मुझे बेर हो गया फिर प्रीती बोली क्यों तुम मेरा इंताजार कर रहे थे अमित थोड़ा मुस्कुरा कर बोला हाफ फिर अमित ने पूछा कि अभी तुम घठ चली जाओगी तो अगर मुझे तुमसे बात तो हला दोस्तों कैसी लगी ये कहानी का वीडियो आपको आपको अच्छा लागा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सुस्क्राइब जरूर करें और इस कहानी का अगला पाट चाहिए तो कमेंट में जरूर लिखे वह चीज कहानी का अगला पाटम चाहिए ठीक है मिलते हैं फिर अगले एपिसोड में तक तक के करना कहा हुआ